प्रमुक SUV निर्माता कंपनी महिंद्रा ने अपनी सब कॉम्पेक्ट SUV, XUV300 के डीजल इंजन मॉडल को BS6 अपडेट के साथ लांच कर दिया है बता दें कि कंपनी ने नए BS6 इंजन के साथ W8 AMT वेरियंट को बंद कर दिया है और अब आपको AMT gearbox का option सिर्फ W6 और W8 O variant के साथ ही मिलेगा तो आएए जानते हैं पूरी खबर डीटेल में पर उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजे इंजन की बात की जाए तो XUV300 के डीजल वेरियंट में 1.5 लीटर का 4 सिलिंडर डीजल इंजन दिया गया है जो की 115 BHP की पार और 300 न्यूटन मीटर का टॉक जैनरेट करता है ये इंजन 6-speed manual और 6-speed AMT gearbox transmission option से less है बात की जाए कीमत की तो हमें मिली जानकारी के मुताबिक BS6 महिंद्रा XUV300 की कीमत 4.55 लैक से 7.69 लैक रुपीज के बीच रखी गए है जी हाँ BS4 मॉडल के मुकाबले इसकी कीमत में कुछ ज्यादा बदलाव नहीं किया गया है बता दें की कम्पनी ने XUV300 के petrol engine model को दिसमबर 2019 में ही BS6 compliant engine के साथ अपडेट किया था और अब ही diesel engine update के साथ महिंद्रा की इस SUV की पूरी range BS6 updated हो गई है साथ ही एक और खास बात ये बता दें कि Auto Expo 2020 में कम्पनी ने इस SUV का 1.2 लीटर turbo petrol engine model भी पेश किया था जो की 130 HP की पार और 230 Nm का peak talk generate करती है और इस model को भी कम्पनी जल्दी ही बिकरी के लिए launch करेगी ऐसी उम्मीद की जा रही है तो दोस्तों आपको महिंद्रा की कौन सी SUV सबसे ज्यादा पसंद है हमें कमेंट करके जरूर बताइए और आपको अगर ये information पसंद आई हो तो वीडियो को like और share जरूर कीचे Thank you